हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल, वेलकम टू माय चैनल। आज हम लोग NEET 2021 का पेपर आपको कैसे देना है, क्या आपकी स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, कैसे आप अपने डाउट्स को एसेस कर सकते हैं, कैसे आप अपने एरर को मिनिमाइज कर सकते हैं, कैसे आप सिली मिस्टेक्स रोक सकते हैं, ओएमआर कैसे फिल करना है, पेपर का डिफिकल्टी लेवल क्या होगा, इन सब के बारे में बात करने वाले हैं। बट वीडियो शुरू करने से पहले जो मैंने अब प्रॉमिस किया था आपको वो डिलीवर करने का टाइम आ गया है। ठीक है, मैंने आपको बोला था ना कि मैं एक गिफ्ट लाऊंगा आपके लिए बहुत अच्छा वाला, बोला था बोला था कि एक सितंबर से कुछ धमाकेदार होगा। तो चलो मैंने उसको तीन दिन पहले ही प्रीपोन कर दिया एंड 28 ऑफ अगस्त से we launch the all India mock test for NEET 2021 and I assure you this will be India's biggest mock test. Biggest biggest as in ढाई लाख से तीन लाख बच्चे Unacademy ऐप पे ये मॉक टेस्ट देंगे। बेयर मिनिमम मैं बता रहा हूँ, ठीक है, मतलब साढ़े चार लाख बच्चे एनरोल है Unacademy ऐप पे, तो अगर सारे के सारे ने दे दिया तो आपको एकदम रियल टाइम पता चल जाएगा आपके NEET में क्या रैंक आने वाली है। ठीक है, पेपर बिल्कुल एनसीईआरटी सेंट्रिक बनाया गया है ताकि जो NEET 2021 का डिफिकल्टी लेवल हो वैसा पेपर हो। तीसरी चीज कि भैया आपको कहाँ स्टैंड कर रहे हैं वो सब पता चल जाएगा। मतलब हम लोगों ने एक ऐप डिस्कवर किया है या हम लोगों ने आपके NEET के स्कोर पे या आपके मॉक टेस्ट के स्कोर पे आपका NEET में एक्चुअल रैंक क्या होगा, जितना क्लोज हो सकता है उसको प्रेडिक्ट करने के लिए तैयार है। ठीक है, चौथा इंपॉर्टेंट बात जो मेरे हिंदी वाले बच्चे बोलते थे कि सर आप पेपर हिंदी में नहीं देते हो, ये नहीं देते हो, बेटा मेरे पास बैंडविड्थ नहीं थी, बट अब हम पेपर इंग्लिश और हिंदी दोनों में दे रहे हैं। ठीक है, तो तुम हिंदी में भी पेपर अटेम्प्ट कर सकते हो, इंग्लिश में भी अटेम्प्ट कर सकते हो, तुम्हारी मर्जी है। ठीक है, हम आपका All India Rank predictor दे रहे हैं जैसा मैंने आपको बताया। और सबसे अच्छी चीज पता है क्या है कि जैसे सपोज मान लो तुमने एक क्वेश्चन किया, ठीक है, उस क्वेश्चन में तुमने क्या गलती की है, ठीक है, और तुम्हारे साथ कितने और बच्चों ने वही गलती की है, वो भी आपको हम क्वेश्चन लेवल एनालिटिक्स बता रहे हैं। तो तुम अपने कॉम्पिटिटर्स को बहुत अच्छे से जान जाओगे और अपनी तैयारी उसी हिसाब से क्यूरेट करोगे। ठीक है, एक और लास्ट फीचर है जो मैं हमेशा बोलता हूं बेटा, क्या बोलता हूं मैं आपको कि टेस्ट देने के बाद आपको एनालिसिस करना चाहिए कि आप कैसा कर रहे हो उस टेस्ट में या आपके कौन कौन से वीक टॉपिक्स है। ये काम भी मैंने तुम्हारे लिए कर दिया। मैंने क्या किया कि मैंने एक सिस्टम बनाया जहां पे मैंने इन्फॉर्म किया कि भैया तुमने टेस्ट दिया तो तुम्हारा एक रिपोर्ट आ जाएगा इसमें कि भैया ये ये चीज टॉपिक आपका वीक है, इसको आप पढ़ लीजिए अगले टेस्ट से पहले। अगले टेस्ट में दिया, फिर तुम्हारे और एक रिपोर्ट आ जाएगा। तो इस तरह से हम पांच टेस्ट में पिन पॉइंट कर लेंगे कि आपकी एक भी गलती की गुंजाइश ना रहे और आपको एक डिटेल रिपोर्ट मिल जाए। तो देर किस बात की, लिंक डिस्क्रिप्शन में है या मेरे टेलीग्राम चैनल पे है Dr. Anand Mani, पता है, ठीक है, यहाँ पे टेलीग्राम चैनल पे है Dr. Anand Mani, है ना, तो यहाँ पे जाइए, और इनरोल कर लीजिए इस टेस्ट में फटाफट, है ना, क्योंकि कुछ लिमिटेड बच्चे टेस्ट दे पाएंगे, तो फटाफट इनरोल कीजिए। इनवाइट कोड पूछेगा उसमें, इनवाइट कोड में मेरा नाम डाल दीजिएगा, सब जगह चल जाता है, ठीक है। और ये test absolutely free of cost आप इनरोल कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ इनरोल मत करना, टेस्ट देना भी है बेटा, ठीक है। इस टेस्ट के लिए मैं अलग से आपकी तैयारी कराऊंगा। तो पहला टेस्ट आपका 28 अगस्त को है 2 बजे, ठीक है। दूसरा टेस्ट आपका 1 सितंबर को है, तीसरा 4 सितंबर, चौथा 7 सितंबर और पांचवा 9 सितंबर को है। तो हम लोग जो ऑफलाइन टेस्ट सीरीज है उससे पहले खत्म कर लेंगे। ये आपका फाइनल फाइनल स्ट्राइक होगा, ठीक है। यहाँ पे आप गलतियां भी अवॉइड करेंगे, यहाँ पे आप अपने कॉम्पिटिटर्स को जानेंगे और अपना डिटेल्ड एनालिटिक्स करेंगे। तो एक भी टेस्ट स्किप मत करना, बहुत पैसे लगते हैं हम ये टेस्ट बनाने में, वीडियो सॉल्यूशन देने में, मत पूछो मतलब कितना बजट चला जाता है आपके लिए, लेकिन ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो इस पर एक लाइक तो बनता है और इस टेस्ट को जरूर अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। चलिए अब आते हैं अपना मुद्दे पे कि भैया neet का क्या हाल होने वाला है, इस बार neet का पेपर कैसा होगा। सबसे पहला सवाल तुम्हारा आएगा, सर पेपर डिफिकल्टी लेवल कैसा होगा? पेपर डिफिकल्टी लेवल कैसा होगा? बेटा देखो, दुनिया में किसी इंसान से पूछ लोगे तो सब यही बोलेंगे neet का जो पेपर डिफिकल्टी लेवल है कैसा होगा भैया, 2020 जैसा ही होगा, ठीक है, या हो सकता है उससे आसान ही हो जाए, उससे डिफिकल्ट कभी नहीं होगा, ठीक है। तो भैया इसका क्या होगा, इस 2020 का पेपर कैसा है दुनिया को सबको पता है कैसा है, इजी था। तो मतलब इसका मतलब क्या है, हमें बढ़ाना है, हमारा कट ऑफ हाई जाने वाला है। सब कुछ जान लीजिए, अगर पेपर इजी है तो आपका कट ऑफ हाई जाने वाला है। पेपर एनसीईआरटी सेंट्रिक होगा, मतलब आपको एक्यूरेसी, स्पीड और टाइम में सब कुछ खत्म करने पे काम करना पड़ेगा, ठीक है। मैं आपको पेपर का पैटर्न समझा देता हूं अगर आपने नहीं दिया है। और जो ये अभी मॉक टेस्ट दे रहे हो बेटा, वो लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न पे ही है, मतलब कि हमने पूरे ऐप में ही ऐसा चेंज कर दिया कि आप बिल्कुल एकदम रियल टाइम एग्जाम एक्सपीरियंस आप देख पाएंगे, ठीक है। चलिए तो भैया क्या है new pattern, physics, chemistry, botany और जुआलॉजी है। सेक्शन ए कंपलसरी है, इतने क्वेश्चंस आपको कंपलसरी करने हैं। सेक्शन बी में 15 में से आपको 10 करने हैं। बट बेटा देखो यहाँ पे क्या है कि टाइम आपको 3 घंटे मिल रहे थे, तो 3 घंटे में आपको आप पहले 180 क्वेश्चन पढ़ते थे, अब 3 घंटे में आपको 200 क्वेश्चन पढ़ने हैं। भले ही आप उसमें से 180 सॉल्व कीजिए, बट 200 क्वेश्चन पढ़ने हैं। तो आपका क्या बढ़ा, आपका टाइम कम हो गया और आपकी स्पीड बढ़ानी पड़ेगी आपको। तो क्या चाहिए इसके लिए, इसके लिए चाहिए आपको प्रैक्टिस। यहां पे जो प्रैक्टिस कर देगा वही सर्वाइव कर देगा, यहां पे जो प्रैक्टिस कर लेगा वही सर्वाइव कर जाएगा, है कि नहीं? जो प्रैक्टिस करेगा वही सर्वाइव कर जाएगा। तो ये चीज आपको ध्यान रखना है। अच्छा अब देखो, दो और बहुत इंपॉर्टेंट सवाल बच्चे पूछते हैं कि सर पीवाईक्यू इंपॉर्टेंट है या नहीं। बेटा मैंने हमेशा बोला है questions can neither be created nor destroyed, it is just transferred from one examination to other. तो बेटा पीवाईक्यू बहुत इंपॉर्टेंट है। पीवाईक्यू से जितने तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं वो आपको फायदा हो जाता है। एनसीईआरटी माता तो जय ही बोलो, एनसीईआरटी से ही लाइन से खोद खोद के क्वेश्चन निकाले जाएंगे और वही आपको परोस के दे दिया जाएगा। तो ये दोनों चीज तो हंड्रेड परसेंट आपको करना ही करना है, ठीक है। चलो अब मैं आपको बताता हूं पेपर अटेम्प्ट कैसे करना है या कैसे टाइमलाइन में आपको पेपर को सॉल्व करना है, ठीक है। देखो पेपर को तीन पार्ट में डिवाइड करो, ठीक। सबसे पहला पार्ट जो होगा बेटा, सबसे पहला पार्ट जो आता है आपको कि ऐसे ऊपर ऊपर से पढ़ लो, ठीक है, ऊपर ऊपर से पढ़ोगे तुमसे एक गो में सवाल बन जाएगा, ठीक है। बट याद रखिएगा कोई भी क्वेश्चन आप पढ़ रहे हैं उसको दो बार पढ़ना है। जैसे सपोज मान लो कि क्वेश्चन पढ़े which of the following is not, ठीक है, तो केयरफुल रहें, ठीक है, और रीड ट्वाइस कभी भी, ठीक है। और कभी भी जब इसके आंसर्स बनाए तो ऑप्शन कैसे चेक करेंगे, अच्छा ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, ये है, इस तरह से। ये नहीं कि इसका आंसर ये, इसका आंसर ये, इसका आंसर ये, नहीं, ऑप्शन एलिमिनेट करेंगे ही करेंगे अगर आपको आता है भी है तो। कभी कभी क्या होता है मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर देखना पड़ जाता है और आप गलती कर देते हैं। तो ये ये पहला स्टेप होगा, ये पहला स्टेप होगा कि आप क्वेश्चन को दो बार पढ़ें, not, except, odd one out, ठीक है, ये सब वर्ड को ध्यान रखें, इसको अंडरलाइन कर लें और जब भी आंसर दें चारों ऑप्शन देखें और बोले कि ये वाला नहीं है, ये वाला नहीं है, ये वाला नहीं है, इसीलिए ये वाला है, ठीक है। ये स्टेप वन आपको करना है पहले 45 मिनट्स में। आई थिंक कि तुम 50% टू 60% क्वेश्चन इस स्टेप से आराम से बना लोगे, ठीक है। आप क्या करोगे कि साथ के साथ जो क्वेश्चन आपसे नहीं बन रहा है, जो क्वेश्चन ऐसा है, जो क्वेश्चन ऐसा है जो आपसे एकदम नहीं बन रहा, एकदम नहीं पता, उसका कोई हवा ही नहीं है, उसको ऐसे डैश लगाओ उस क्वेश्चन के ऊपर, ठीक है। और जो क्वेश्चन लग रहा है कि दो ऑप्शन तीन ऑप्शन में डाउट है, उसको ऐसे गोला करो, ठीक है। तो स्टेप टू क्या करोगे, स्टेप टू में क्या करोगे, तुम ये गोला वाले क्वेश्चन देखोगे, ठीक है। इसमें क्या है, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज आ जाती है आपकी option elimination trick. Option elimination trick पता है, मैं जो बॉटनी का क्वेश्चन तुम्हारे साथ बनाता हूं ये इसी से बनाता हूं। कैसे ऑप्शन एलिमिनेट करेंगे भैया, तो कभी भी याद रखिएगा अगर आपके पास दो ऑप्शन है, कभी भी याद रखिएगा अगर आपके पास दो ऑप्शन है तो तुक्का मार दो, सबसे इंपॉर्टेंट। अगर तुमने दो ऑप्शन एलिमिनेट कर दिया तो दो ऑप्शन में तुक्का मार दो, रिस्क आपका कम है, ठीक है। दूसरा, पहला ऑप्शन एलिमिनेशन ट्रिक ये हो गया। दूसरा क्या होता है भैया कि दूसरा चीज क्या होता है कि कोई ऐसा वर्ड जो आपने सुना नहीं है, आउट ऑफ सिलेबस है, कोई भी ऐसा वर्ड जो आपको लगे कि आउट ऑफ सिलेबस है, वो आंसर नहीं होगा, ठीक है।
नन ऑफ दीज आंसर नहीं होता है, ठीक है, 99% केस में, बट कभी कभी आपको धोखा भी हो सकता है, इसलिए थोड़ा केयरफुली देखिएगा, ठीक है। All of these generally answer होता है, ऑल ऑफ दीज या बोथ, ये सब जनरली आंसर होता है, ठीक है। तो इन सब चीजों का आप ध्यान में रखेंगे, इन सब चीजों को आपको प्रैक्टिस करते जाएंगे, आपको खुद समझ में आ जाएगा, तुमको देख के पता चल जाएगा ये आंसर है, ठीक है। या कोई ऑफ टॉपिक ऑप्शन है, जैसे मतलब तुम देखोगे ना किसी का यूनिट एकदम चेंज है, ठीक है, तो वो आंसर नहीं होगा। तो आंसर कौन से वाले होंगे, जो थोड़े सिमिलर होंगे आपस में, ठीक है, तो वो आंसर होते हैं। तो आप ऑप्शन एलिमिनेट करके ये गोल वाले क्वेश्चंस को कर सकते हो, और यही गोल वाला क्वेश्चन जो है आपका सिलेक्शन डिटरमाइन करता है, यही गोल वाला क्वेश्चन जो आपका सिलेक्शन डिटरमाइन करता है। इसको आप अगले 45 मिनट्स दें, ठीक है। पार्ट थ्री वो वाले क्वेश्चंस आ जाते हैं जो आपसे नहीं बने। अब देखो बेटा, तुम्हारा टारगेट स्कोर तुम्हारे दिमाग में पता है, ठीक है। अब यहां पे रिस्क एनालिसिस आता है। तुम्हें लग रहा है कि तुम्हारा नैया गुल हो गया, डब्बा गुल है, नहीं होगा मेरा सिलेक्शन, तो सब क्वेश्चन अटेम्प्ट कर दो, ठीक है। अगर तुम्हें लग रहा है कि मेरे जितने मार्क्स चाहिए थे, मेरे काम लायक उतने मार्क्स आ गए, तो इन क्वेश्चंस को थोड़ा कम छुओ, एक बार पढ़ लो, नहीं लग रहा तो छोड़ दो, और लग रहा है तो सॉल्व कर दो। मतलब इनको कोशिश करो ऑप्शन दो इसमें से एलिमिनेट करें, हो पाए तो ठीक है, नहीं हो पाए तो छोड़ दीजिए, ठीक है। सीक्वेंस क्या होगा बेटा? सीक्वेंस जनरली मैं जो सीक्वेंस फॉलो करता हूं वो बायो करता हूं, ठीक है, फिर उसके बाद केमिस्ट्री करता हूं, और उसके बाद फिर फिजिक्स करता हूं, ठीक है। आपकी मर्जी है आप क्या करना चाहते हैं, वो कंप्लीटली आपका कॉल है। कुछ बच्चे पहले फिजिक्स भी करते हैं, but again this should be the standard procedure, ठीक है। अच्छा, अब ओएमआर फिलिंग सर साथ के साथ करनी चाहिए या कैसे करनी चाहिए? मैं क्या करता था मैं वो बता देता हूं। देखो, मैं साथ के साथ ओएमआर फिल करता था, बट पूरा ओएमआर नहीं रन करता था। जैसे सपोज मान लो कि A B C D option है, ठीक है, ऐसे करके चार ऑप्शन है, तो मैं क्या करता था, मैं डॉट लगा देता था ओएमआर पे, ठीक है, कि सपोज मान लो कि यहाँ पे एक डॉट है, ठीक है, कौन से वाले क्वेश्चन पे जो हंड्रेड परसेंट श्योर हूं मैं, ठीक है, जिसमें नहीं श्योर हूं उसको लास्ट के लिए छोड़ देता था। तो वैसे करके क्या है कि कल को जब मैं ओएमआर फिल करूंगा तो क्वेश्चन आगे पीछे होने के चांस नहीं होते। कभी कभी क्या होता है ओएमआर का सीक्वेंस बिगड़ जाता है। अगर आप लास्ट में भी कर रहे हैं तो प्रैक्टिस ओएमआर फिलिंग का कीजिए। ओएमआर मैंने डाल दिया था भैया मेरे टेलीग्राम पे, है ना, Dr. Anand Mani वाले टेलीग्राम पे मैंने ओएमआर डाल दिया है, तो वो देखिए और प्रैक्टिस कीजिए जो भी आप टेस्ट देना है, ठीक है। जैसे सपोज आप पोल भी दे रहे हैं मेरे साथ, तो ओएमआर फिलिंग का प्रैक्टिस डालते जाइए ताकि आप ये गलतियां अवॉइड करेंगे, ठीक है। जो मैंने बोला प्रूफ रीड करके अगर आप क्वेश्चन पढ़ेंगे तो आप सिली मिस्टेक्स अवॉइड करेंगे, और आप ये चीज कल के टेस्ट में फॉलो करो, ठीक है। कल आपका नाइन थर्टी एम टेस्ट है ना, sorry ten M, ten M test है आपका Unacademy ऐप पे, ठीक है। तो कल के टेस्ट में ये चीज फॉलो करो और देखो तुम्हारा स्कोर नहीं कुछ भी तो ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट इंक्रीज करेगा, ठीक है। कम से कम पच्चीस पर बीस से पच्चीस परसेंट आपका ये स्कोर इंक्रीज करेगा, ठीक है। अच्छा, दूसरा टेस्ट सीरीज जरूर दीजिएगा बेटा, बता रहे हैं ये बहुत मेहनत से आप लोगों के लिए बना है और इससे भागोगे तो सच्चाई से भाग रहे हो। आपको अगर बीमारी का पहले पता चल जाता है, मान लो 28 अगस्त को आपको पता चल जाता है कि मेरे ये पॉइंट्स वीक है, तो आपके मार्क्स इंप्रूव ही होंगे, इससे डिक्रीज नहीं करेंगे। और इस बार जो क्वेश्चन मैंने बनाया, देखो मैं पहले किस तरह से आपको तैयार करूं, पहले आपको मैं डिफिकल्ट क्वेश्चन करा रहा था अपने पे, अब धीरे धीरे जब मैं आऊंगा तो मैं पेपर का स्टैंडर्ड ईजी करते जाऊंगा और लास्ट के तीन पेपर जो हैं वो बिल्कुल NEET 2021 पेपर जैसे ही होंगे, एग्जैक्टली डिट्टो। इनफैक्ट इसके पांचों क्वेश्चन मैंने इसी तरह से बनाए कि एनसीईआरटी के चुनिंदा रसीले बगानों से आपके लिए क्वेश्चन लाया गया, चाहे वो फिजिक्स हो, चाहे वो केमिस्ट्री हो, चाहे वो बायोलॉजी, और बिल्कुल ऑथेंटिक रेलेवेंट क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे लाया गया। प्लस आपको डिटेल एनालिसिस रिपोर्ट सब मिल जाता है। तो इस टेस्ट को बिल्कुल स्किप नहीं करना है। अपनी अटेंडेंस यहाँ पे डाल दीजिए कि sir I will not skip this test, ठीक है, या मॉक टेस्ट चैलेंज एक्सेप्टेड, ठीक। This is going to be a game changer for all of you. जो भी बच्चे टेस्ट दे रहे हैं, this is going to be game changer, क्योंकि आपको आपके कॉम्पिटिटर का पता होगा। चाणक्य नीति कहती है कि दुश्मन का पता होना चाहिए आपको, तभी आप प्लान अच्छा कर सकते हो। तो आपको पता हो कोई दूसरा बच्चा क्या गलती कर रहा है, आपको वो गलती कैसे बचानी है। जब तुम जो दूसरा बच्चा गलती कर रहे हो वहां पे तुम सही कर लोगे तो तुम कंपटीशन में उसके एक स्टेप आगे चले जाओगे। आई होप मेरी बात आपको समझ में आ रही है। टेस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है या मेरे टेलीग्राम पे अभी जाओ, doctor Anand Mani Telegram channel है, जाइए इनरोल कीजिए। अगर आप पहली बार Unacademy का ऐप इंस्टॉल कर रहे हैं तो आपसे इनवाइट कोड पूछेगा, इनवाइट कोड में मेरा नाम डाल देना आनंद, और आपका टेस्ट अनलॉक हो जाएगा और पांचों टेस्ट में आप फ्री में इनरोल हो जाएंगे, एक रुपया आपको नहीं देना। और ये टेस्ट इंग्लिश और हिंदी दोनों में है। तो देर किस बात की, फटाफट निकलो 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 जल्दी, ताकि सर्वर ब्लॉक होने से पहले आप इसमें इनरोल कर लें। All the best guys, video को खूब सारा प्यार दीजिएगा, बहुत मेहनत पड़ता है। तुम देख रहे होगे ना मैं कितने काम कर रहा हूँ, आपको पढ़ा भी रहा हूँ, ये टेस्ट क्यूरेशन, ये वो बैंड ही बज जाती है मेरी। तो आपका प्यार, आपका सपोर्ट चाहिए, ठीक है। तो वीडियो को खूब सारा प्यार दीजिएगा, इसको शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, चैलेंज कीजिए अपने दोस्त को आपके साथ मॉक टेस्ट में बैठे और रियल टाइम दोनों का एनालिसिस हो जाएगा। All the best, take care and have a great day.